हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका के बीच में जो आईसीसी ओडीआई world cup 2023 का मैच नंबर 26 खेला जाएगा, इसको कवर करेंगे भाई। वीडियो कंप्लीट देखना। अब एक चीज़ आप लोग यहाँ पे समझ लेना कि देखो पाकिस्तान की जो टीम है ना भाई, इसका एक परसेंट भी भरोसा नहीं कर सकते कि ये टीम किस प्रकार की तो बल्लेबाजी करके जाएगी और किस प्रकार की ये टीम बॉलिंग करके जाएगी, यानी कि गेंदबाजी करके जाएगी, क्योंकि ये देखो बिल्कुल हल्की टीम्स के सामने भी मैचेस को हार के आई है। इवन लास्ट मैच जो अफगानिस्तान की टीम थी उन्होंने इनको बहुत बुरे तरीके से पेल दिया। तो पाकिस्तान की टीम पे आप लोग ज़्यादा बिलीव नहीं कर सकते भाई वो किस प्रकार बल्लेबाजी करेंगे, किस प्रकार की वो गेंदबाजी करेंगे। लेकिन जो साउथ अफ्रीका की टीम रही है, इनका जो ये सीजन रहा है यानी कि जो वर्ल्ड कप रहा है भाई वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया गया। सिर्फ एक ही मैच ये टीम अब तक आ रही है जो कि भैया नीदरलैंड की टीम के सामने आ रही थी, वो भी आई थिंक यहाँ पे ज़्यादा कुछ खराब क्रिकेट इन्होंने खेला। अदरवाइज बड़ी बड़ी टीम्स के सामने साउथ अफ्रीका की टीम ने कमाल की तो बल्लेबाजी करी है और कमाल की यहाँ पे गेंदबाजी करी है। तो दोनों टीम्स आपको इस मैच में भी टक्कर की टीम्स मिलेगी। किस प्रकार आप लोग अपना ग्यारह प्लेयर का टीम सिलेक्शन करोगे, किस लॉजिक के बेस पे टीम बनाओगे, कब कौन से प्लेयर्स को ट्राई करना है। देखो अगर आपने फैंटेसी के अंदर ये चीज़ समझ ली ना कि कब कौन से प्लेयर को आपको टीम में ट्राई करना है, फर्स्ट बॉलिंग में किसको रखना है भाई, फर्स्ट गेंदबाजी में किसको रखना है, तो आप लोग मान के चलो बहुत ही बढ़िया टीम सिलेक्शन करके एक तरफा विन कर सकते हो। तो ये लॉजिक आपको पता होना चाहिए। तो सारी चीज़ हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि कब कौन से ग्यारह प्लेयर को अपनी टीम में पिक करोगे, किसको कैप्टनसी पे रखोगे, किसको वाइस कैप्टनसी पे रखोगे। तो वीडियो कंप्लीट देखोगे, किसी भी प्लेयर के बारे में आपको एक परसेंट भी मैं यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं बचने दूंगा, ठीक है। तो वीडियो कंप्लीट देखना। सबसे पहले चैनल पर नहीं होती और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर से ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैच की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी दोस्तों। वीडियो पसंद आए वीडियो में बताइए, इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। Telegram Channel का लिंक आपको नीचे वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाओगे, सबसे ऊपर टॉप में एक पिंड कमेंट आपको मिल जाएगा, वहाँ पे लिंक है टेलीग्राम का, सिंपली उस लिंक पे क्लिक करके आप लोग Telegram Channel को ज्वाइन जरूर से कर लेना। कोई भी अपडेट्स होंगे टॉस होने के बाद, फाइनल टीम में कोई भी चेंजेस वगैरह किए जाएंगे या फिर जो भी फाइनल टीम रहेगी इस मैच की, आफ्टर टॉस आपको Telegram Channel पर जरूर अपडेट की जाएगी। तो टेलीग्राम के साथ में जुड़ जाना भाई, कमेंट सेक्शन में और वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे आपको Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा। अब यहाँ से देखो मैच की बात करेंगे तो सबसे पहले एक बार मैं आपको विकेट के बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दूंगा, क्योंकि जब तक आपको पिच के बारे में नहीं पता होगा ना तब तक आप लोग उतना बढ़िया टीम सिलेक्शन नहीं कर सकते, ठीक है। तो विकेट की अगर बात करूँ तो सबसे पहले वेन्यू का डिस्कशन करते हैं। जो वेन्यू रहेगा दोस्तों वो रहेगा M A Chidambaram stadium Chennai, यानी कि चेपॉक के वेन्यू पे खेला जाएगा। अब यहाँ पे दो चीज़ें आपको समझनी पड़ेगी। सबसे पहली चीज़ तो ये रहेगी कि चेन्नई के विकेट पे क्या होता है कि भैया नॉर्मली हमें स्पिन काफ़ी बढ़िया देखने को मिलता है, मतलब जो स्पिन गेंदबाज रहेंगे उनको काफ़ी अच्छी हेल्प या फिर काफ़ी अच्छा टर्न देखने को मिल सकता है, यानी कि एक लो स्कोरिंग मैच भी आपको देखने को मिल सकता है अगर मैं ओवरऑल आंकड़ों के बेस पे बात करूं। बट अगर आपने पिछले दो तीन मैचेस नोटिस करे होंगे इस वर्ल्ड कप के, तो किसी किसी मैच में हमें जो है विकेट की साइड से उतना ज़्यादा स्पिन नहीं देखने को मिला, मतलब चेन्नई के विकेट पे भी हमें बढ़िया रन देखने को मिले हैं। अब देखो फाइनली पिच क्यूरेटर के ऊपर डिपेंड करता है कि भाई वो किस प्रकार के विकेट यहाँ पे बनाएंगे। अब जो फाइनल pitch report आएगी टॉस के टाइम पे कि उसके हिसाब से भाई एक फ्लैट विकेट आपको देखने को मिलेगा या फिर भाई एक बार फिर से आपको स्पिन फ्रेंडली विकेट देखने को मिलेगा। वो आपको फाइनल जो अपडेट रहेगी पिच के बारे में वो आपको टेलीग्राम पे टॉस के बाद मैं जरूर अपडेट करूंगा, क्योंकि पिच का रोल जो रहेगा ना बॉस वो देखो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर अब तक के ओवरऑल आंकड़ों के बेस पे देखा जाएगा तो चेन्नई का विकेट जो होता है वो नॉर्मली स्पिन को काफ़ी हेल्प करता है। बस आप लोग ये चीज़ ध्यान में रखो। इस वेन्यू की बात करूँ तो टोटल अब तक यहाँ पे ट्वेंटी यानी कि छब्बीस वनडे इंटरनेशनल मुकाबले खेले जा चुके हैं, जहाँ पे जो फर्स्ट बैटिंग वाली टीम है उसने पंद्रह विन करे और सेकंड बैटिंग वाली टीम ने ग्यारह मैचेस विन करे। अब देखो थोड़ा सा एडवांटेज यहाँ पे फर्स्ट बैटिंग के फेवर में आपको जरूर दिखेगा। बट एक और इंटरेस्टिंग चीज़ आपको बताऊं, जो पिछले चार मुकाबले वर्ल्ड कप के इस वेन्यू पे खेले गए ना, उन चार मैच में से भाई तीन जो मैचेस रहे ना वो पहले सेकंड बल्लेबाजी करने वाली टीम ने और सिर्फ एक मैच यहाँ पे जो है फर्स्ट बल्लेबाजी करने वाली टीम ने विन किया। मतलब इस वर्ल्ड कप के अंदर जो सेकंड बैटिंग करने वाली टीम रही है उसको ज़्यादा फेवर हमें देखने को मिल पाया है। तो हो सकता है कि टीम अगर इसी अप्रोच के साथ में उतरे तो भाई जो भी टीम टॉस विन करेगी वो शायद पहले गेंदबाजी का या फिर आप लोग ये कह सकते हो कि भाई चेज करने का डिसीजन यहाँ पे जरूर से लेके चल सकती है। जो एवरेज स्कोर इस विकेट का वो लगभग दो सौ अड़तालीस या फिर दो सौ पचास के आसपास मान के चलो। अगर यहाँ पे विकेट पे एक बार फिर से स्पिन देखने को मिलेगा तो भाई दो सौ पचास से दो सौ साठ रन के अंदर भी आपको काफ़ी ज़बरदस्त ये मैच देखने को मिल सकता है। अफगानिस्तान और पाकिस्तान का लास्ट मैच हुआ था इसी विकेट पे, लेकिन वहां पे उतना स्पिन हमें नहीं देखने को मिला क्योंकि पाकिस्तान का तो एक भी स्पिनर एक सिंगल विकेट तक नहीं ले पाया था। तो ये चीज़ें ध्यान में रखो। फाइनल जो पिच रिपोर्ट आएगी टॉस के टाइम पे उसके अकॉर्डिंग किस प्रकार का विकेट रहेगा वो मैं आपको टेलीग्राम पे जरूर अपडेट करूंगा। सो आप लोग टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन जरूर से कर लेना। यहाँ से बात करते हैं दोस्तों टीम सिलेक्शन के बारे में। तो सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन के अंदर आएंगे। पहली ऑप्शन आपके पास में क्विंटन डिकॉक की, दूसरी ऑप्शन हेनरिच क्लासेन की और तीसरी ऑप्शन आपके पास में मोहम्मद रिजवान की रहेगी। तीनों भाई क्वालिटी बल्लेबाज है, तीनों की जो परफॉर्मेंस रही है वो कमाल की हमें देखने को मिली है। डिकॉक अब तक लगभग यहाँ पे तीन सेंचुरी ऑलरेडी लगा चुके हैं। क्लासेन ने तो भाई जबरदस्त बैटिंग करी है पूरी साउथ अफ्रीकन टीम के लिए, क्योंकि इनका मिडल में बल्लेबाजी करना साउथ अफ्रीका के लिए बहुत बड़ा प्लस पॉइंट बन के जा रहा है और ये काफ़ी तेज गति से रन कर रहे हैं। इवन फर्स्ट बैटिंग में हमेशा क्लासेन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, ये चीज़ ध्यान में रखो। और साउथ अफ्रीका की साइड से क्लासेन एक ऐसा बल्लेबाज है जो कि भाई फास्ट के साथ में ना स्पिन गेंदबाजी को भी बहुत बढ़िया खेल के जा सकता है। तो यहाँ से आपके लिए तीनों जो प्लेयर रहेंगे ना ये टॉप क्लास प्लेयर्स आपको मिलेंगे और मेरे हिसाब से ये तीनों इस मैच के टॉप के पिक्स भी होने वाले हैं, क्योंकि तीनों प्लेयर ऐसे हैं भैया जो विकेट के ऊपर रुक के बैटिंग करेंगे, विकेट अपना जल्दी से थ्रो नहीं करेंगे। क्लासेन जरूर थोड़ा सा तेज खेलने की कोशिश करेंगे। बाकी क्विंटन डिकॉक या फिर मोहम्मद रिजवान की अगर बात करें तो ये देखो अपनी टीम के लिए ना विकेट को थ्रो करके नहीं जाएंगे, ये विकेट के ऊपर टिक के बल्लेबाजी करेंगे। ये ऐसे प्लेयर है जो स्पिन के साथ साथ भैया फास्ट बॉलिंग को भी काफ़ी अच्छा खेल के जा सकते हैं। सो विकेट कीपिंग सेक्शन के जो तीन प्लेयर आपको दिखेंगे भाई, ये तीनों प्लेयर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे इस मैच की, ठीक है। और हर बंदा आप लोग देख लेना नॉर्मली एसएल की टीम में यानी कि अपनी स्मॉल लीग की टीम में जरूर से इन तीनों प्लेयर्स को पिक करके आएगा। बैटिंग सेक्शन के अंदर आएंगे बाबर आजम। देखो लास्ट मैच जो चेन्नई के विकेट पे मैच हुआ था वहां पे अफगानिस्तान के साथ में इन्होंने काफी अच्छी पारी खेली, लेकिन इस मैच में भाई साहब साउथ अफ्रीकन टीम इनके सामने रहेगी और बाबर आजम को जब भी मैं टीम में पिक करता हूँ ना भाई साहब ये बंदा परफॉर्म नहीं करता। लास्ट मैच इन्होंने अच्छे रन करे, हालांकि अफगानिस्तान के पास में स्पिन गेंदबाजी बहुत बढ़िया थी, लेकिन फिर भी बाबर आजम ने रन कर दिए। लेकिन इसके ऊपर ज़्यादा भरोसा नहीं किया जा सकता। अगर आप लोग थोड़ा सा सेफली खेलना चाहो ना अपनी टीम में, सो फिर आप लोग सेवेंटी सिक्स परसेंट के साथ में ना सिलेक्शन बेस जा सकते हो। अगर आप लोग रिस्क उठा सकते हो सो आप लोग इस मैच में बाबर आजम को अपनी टीम से ड्रॉप भी कर सकते हो। ये आपका पहला बड़ा रिस्क रहेगा इस मैच का। राशि वैन डर दुशन के साथ में देखो फिलहाल मैं जरूर जाऊंगा, क्योंकि ये बंदा आपको वन डाउन बल्लेबाजी करता हुआ दिखेगा साउथ अफ्रीकन टीम की साइड से। लास्ट मैच में ये फ्लॉप गया था और लास्ट मैच जो मैंने आपको यूनिक टीम प्रोवाइड करवाई थी Telegram Channel पर, उसमें हमने राशि वेंदर दूषण को टीम में पिक नहीं किया था, लेकिन ये प्लेयर काफ़ी बढ़िया है। उम्मीद करूंगा पाकिस्तान की टीम के सामने एक अच्छे रन इनके बल्ले से जरूर निकले, कम से कम 40 से 50 रन की पारी आ जाएगी ना तो डेफिनेटली अपना काम बन जाएगा। वन डाउन बैटिंग करेगा और अब तक जो परफॉर्मेंस रही है वो ओवरऑल मिला के हमें काफ़ी ज़्यादा बढ़िया भी देखने को मिली है। टिकाऊ बल्लेबाज है, विकेट थ्रो नहीं करता, हालांकि थोड़ा सा तेज गति से रन नहीं करता, थोड़ा सा स्लो बैटिंग जरूर करेगा, लेकिन अपना विकेट थ्रो नहीं करता। सबसे बड़ा प्लस पॉइंट तो आपको जो है राशि वेंदर दुशन का वो देखने को मिलेगा। उसके बाद में इमाम की बात करें, किसी मैच में बंदा चलता है भाई, किसी मैच में फ्लॉप जाता है। अब सामने अगर मैं बात करूंगा तो क्वालिटी गेंदबाजी आपको दिखेगी, चाहे वो कगिसो रबाडा की बात हो या फिर भैया ग्रेराल्ड कोइटजे की बात हो या फिर लुंगी नगीडी की बात हो, ठीक है। तो इस मैच में देखना पड़ेगा इमाम किस प्रकार की बल्लेबाजी कर पाएंगे। हालांकि काफ़ी अच्छे प्लेयर है, आप लोग अपनी टीम में वनडे मैच के हिसाब से तो ले सकते हो, कोई इशू नहीं है। सिलेक्शन भी बाईस परसेंट है तो डिफरेंशियल पिक में जरूर से ट्राई कर सकते हो। अब्दुल्ला शफीक, यार इस बंदे ने देखो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस किया भाई अपनी बल्लेबाजी के साथ में, ठीक है। मेरे हिसाब से इमाम से ज़्यादा बेहतर जो परफॉर्मेंस करके दिखाई है वो अब्दुल्ला शफीक ने करके दिखाई है और काफ़ी अच्छा ये मुझे प्लेयर लगा, टेक्निकली भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग आपको दिखेगा और ये थोड़ा सा तेज़ गति से भी रन कर सकता है। तो मेरे हिसाब से इमाम के कंपेयर में अब्दुल्ला शफीक आपके लिए ज़्यादा बेहतर विकल्प हो सकते हैं। लेकिन अगर आपको रिस्क उठाना है, अगर आपको कुछ डिफरेंशियल ट्राई करना है, तब आप लोग यहाँ पे इमाम के साथ में अपनी टीम में जरूर से जा सकते हो। बस ये चीज़ मेरे ध्यान में रखना। उसके बाद में टेम्बा बाउमा जो कि पिछले दो मैचेस नहीं खेले इंजरी की वजह से, हो सकता है इस मैच में अगर फिट होंगे तो डायरेक्ट आपको टीम में वापसी करते हुए दिख जाएंगे और इनकी जगह पे फिर हो सकता है कि रेजा हेंड्रिक्स आपको टीम से बाहर जाते हुए दिख सकते हैं। तो ये चेंज हो सकता है भाई साउथ अफ्रीकन टीम में, ध्यान में रखना, ठीक है। बाकी बाउमा के बारे में आपको एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं, ये देखो एक ऐसा प्लेयर है जो या तो भैया स्टार्टिंग के ओवर्स में ही अपना विकेट थ्रो करके चला जाएगा, लेकिन अगर ये पाँच सात ओवर आउट नहीं हुआ ना तो ये मान के चलो इसके बल्ले से ना आपको एक बड़ी पारी ही देखने को मिलेगी। तो ये आपको उस लेवल का प्लेयर दिखेगा जिसका विकेट या तो स्टार्टिंग में जाएगा या फिर इसके बल्ले से भाई रन ही बढ़िया आ जाएंगे। तो ये टोटली आपके लक के ऊपर डिपेंड करने वाला प्लेयर है, ठीक है। उसके बाद में नीचे आओगे मिलर, देखो थोड़ा सा नीचे बल्लेबाजी करते हैं तो उस वजह से मैं इनको स्मॉल लीग की टीम में अभी के लिए सेफ ऑप्शन में नहीं लेके चलूंगा, लेकिन एक केस में आप लोग जरूर ट्राई कर सकते हो। अब तक देखो क्या हुआ है कि साउथ अफ्रीका का जो टॉप ऑर्डर है ना, उन्होंने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस करके दिखाई और मिलर को सिर्फ हिटिंग का मौका मिला। अगर बाई चांस मान लीजिए इस मैच में साउथ अफ्रीकन दो तीन विकेट अगर जल्दी गिरते हैं ना, फिर डेविड मिलर आपके लिए स्मॉल लीग में बहुत बढ़िया डिफरेंशियल पिक बन के जा सकते हैं। लेकिन उस केस में भाई विकेट भी साउथ अफ्रीका के जल्दी गिरने चाहिए, ये भी आपको चीज़ ध्यान में रखनी है। जो मैं चीज़ बोल रहा हूँ ना उसके ऊपर थोड़ा सा फोकस करना, ठीक है। सऊद शकील देखो नॉर्मली मुझे काफ़ी फेवरेट लगता है ये प्लेयर, मेरा काफ़ी फेवरेट बल्लेबाज भी है, लेकिन इस सीजन में अगर बात करूँ एक दो मैचेज में अच्छे रन जरूर आए हैं, बाकी उतना रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ में इन्होंने बैटिंग नहीं करी। आपके लिए दूसरी जो डिफरेंशियल पिक रहेगी इस मैच की वो सऊद शकील रहेगा, क्योंकि इस मैच में मान के चलो पाकिस्तान के विकेट गिरने के पूरे पूरे चांसेस है स्टार्टिंग के अंदर, और मिडल में आपको कोई अगर अच्छा बल्लेबाज चाहिए सो आप लोग फिर यहाँ पे सऊद शकील के साथ में जा सकते हो। काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, काफ़ी टैलेंटेड प्लेयर है। बस इतना कहूँगा कि भाई अपना विकेट थ्रो ना करे, अगर थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ में खेले तो शो यहाँ पे सऊद शकील आपके लिए बहुत अच्छी विकल्प हो सकते हैं।
एज ए डिफरेंशियल अगर आप लोग ट्राई करना चाहो। रिजा हेंड्रिक्स पहले मैच में अच्छे रन मारे थे, सेकंड मैच में फ्लॉप गए थे। अगर टेम्बा बाउमा फिट हो जाएंगे तो शायद आपको ये खेलते हुए ना दिखे, अदरवाइज आप लोग फिर रिजा हेंड्रिक्स को भी ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। अभी के लिए देखो बाबर आजम आपके लिए बिल्कुल सेफ ऑप्शन है, या फिर आप लोग डिफरेंशियली खेलना चाहो तो इमामुल हक को भी ट्राई कर सकते हो। अभी के लिए मैं राशि वेंदर दुशन और अब्दुल्ला शफीक इन्हीं दो प्लेयर्स के साथ में जाऊंगा। ऑलराउंडर डिपार्टमेंट के अंदर आओगे एडन मार्करम नहीं भाई, मार्को यानसन नहीं, दो तो आपके लिए ये मान के चलो कॉमन पिक्स है। मार्को यानसन का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट साउथ अफ्रीका को मिला है कि भाई साहब वो बल्लेबाजी भी कर रहा है, प्लस वो आपको इनको 10 ओवर के अंदर विकेट्स भी निकाल के दे रहा है, मतलब प्रॉपर 10 ओवर की गेंदबाजी और बल्लेबाजी भी काफ़ी तगड़ी कर रहे हैं। मतलब हिटिंग का मौका मिलता है तो लंबी हिटिंग भी करता है, अगर विकेट जल्दी गिरते हैं तो भाई अपनी टीम के लिए विकेट को संभाल के भी बैटिंग करी है। सो वो मुझे इनकी काफ़ी बढ़िया चीज़ लगी है। तो मार्को यानसेन और एडन मार्करम दोनों आपके लिए बेस्ट विकल्प रहेंगे और दोनों की जो परफॉर्मेंस रही है वो अब तक हमें काफ़ी बढ़िया यानी कि टॉप क्लास देखने को मिली है। सो साउथ अफ्रीका की साइड से एडन मार्करम और मार्को यानसेन दोनों मेरी टीम में रहेंगे। मार्करम की बात करें जो कि आपको सेकंड डाउन पे बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। Marco Jansen normally as a bowler खेलते हैं, लेकिन ये बैटिंग बैकअप भी आपको बढ़िया दे सकते हैं। बैटिंग थोड़ा सा नीचे करना है बस वो चीज़ ध्यान में रखना, ठीक है। शादाब खान को ट्राई कर सकते हो अगर आपको बैटिंग बैकअप चाहिए। बाकी गेंदबाजी में मैं इनसे उतनी ज़्यादा कुछ खास उम्मीदें नहीं करता। अगर स्पिन ट्रैक देखने को मिलता है और अगर पिच की साइड से गेंदबाजों को अच्छी खासी टर्न देखने को मिलती है सो फिर वहां पे आपके लिए शादाब खान एक इंपॉर्टेंट पिक बन जाएंगे। अदरवाइज एक चीज़ मान के चलो, अगर विकेट की साइड से ज़्यादा हमें स्पिन या फिर ज़्यादा हमें टर्न देखने को नहीं मिलता सो शादाब खान से आप लोग गेंदबाजी में उतनी ज़्यादा उम्मीदें फिर नहीं कर सकते। अगर आपको बैटिंग बैकअप चाहिए ना तब तो आप लोग डेफिनेटली अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। वही केस आपको दिखेगा भाई इफ्तिखार अहमद के साथ में है तो ये पार्ट टाइमर गेंदबाज, लेकिन अगर विकेट की साइड से थोड़ा सा हेल्प दिखेगी डेफिनेटली ये 7 से 8 ओवर गेंदबाजी जरूर करवा के जाएगा। दूसरा प्लस पॉइंट आपको बैटिंग बैकअप भी मिल जाएगा, तो वहां पे भी आप लोग इफ्तिखार को ट्राई कर सकते हो। नीचे आओगे कुछ खास ऑप्शंस नहीं है, तो फिलहाल मैं यहाँ से एडन मार्करम और मार्को यानसेन दोनों को टीम में बैक करके चलूंगा, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन में कगिसो रबाडा, शाहीन अफरीदी, दो तो भाई साहब ये मान के चलो कॉमन पिक्स आप लोग बिल्कुल भी इधर उधर नहीं कर सकते, ठीक है। ये दो प्लेयर मतलब आपकी टीम में होना चाहिए, मैं आपको सीधा सीधा इतना ही बोलूंगा। उसके बाद में देखो हरीस रऊफ काफ़ी क्वालिटी गेंदबाजी करते हैं, ठीक है, लेकिन पेस के चक्कर में ना इनकी पिटाई भी अच्छी खासी होती है। बट एक चीज़ जो आपको ध्यान में रखनी है, अगर इस मैच में पाकिस्तान पहले गेंदबाजी करने आएगी ना तब तो आप लोग भाई हरीस रऊफ के साथ में अपनी टीम में जरूर जाओगे। मान लीजिए अगर स्टार्टिंग ओवर्स में विकेट ना भी मिले ना तो भी कोई दिक्कत नहीं है, फिर ये आपको डेथ ओवर के अंदर भी वहाँ पे गेंदबाजी करके विकेट निकाल के दे सकते हैं। सो अगर पाकिस्तान पहले गेंदबाजी करना आएगी, हरीस रऊफ आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक बन जाएगा। अगर सेकंड गेंदबाजी पाकिस्तान करती है तो फिर आप लोग चाहो तो अपनी टीम से ड्रॉप करके भी रिस्क ले सकते हो, फिर कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये लॉजिक जो आपको बता रहा हूँ ना भाई साहब, ये ध्यान में रखना जब आप लोग टीम सिलेक्शन करोगे इस मैच का। उसके बाद में देखो लुंगी नगीडी लास्ट मैच नहीं खेले, लेकिन अगर खेलेंगे इंपॉर्टेंट बन जाएंगे। अगर देखो विकेट की साइड से स्पिन देखने को मिलेगा, हो सकता है साउथ अफ्रीकन टीम यहाँ पे भाई तबरेज़ शम्सी के साथ में भी उतर सकती है, ठीक है, ये प्लस पॉइंट बन जाएगा। फिर ये आपको जो है चाइनामैन गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे।
आसान अली के ऊपर मैं ज़्यादा उतना बिलीव नहीं करता, फर्स्ट गेंदबाजी में ट्राई करो, अदरवाइज अपनी टीम से ड्रॉप करो। स्पिन गेंदबाज चाहिए केशव महाराज के साथ में जा सकते हो, जो कि आपको इस मैच में मेरे हिसाब से एक अच्छी डिफरेंशियल पिक बन के जा सकते हैं, जो कि आपको लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। और अगर चेन्नई के विकेट पर स्पिन या फिर टर्न देखने को मिलेगा, केशव महाराज की इंपॉर्टेंस थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि सामने पाकिस्तान की टीम है जिनके पास में आपको राइट हैंडेड बल्लेबाजी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाएगी। सो उस केस में आप लोग यहाँ से केशव महाराज को अपनी टीम में डिफरेंशियल पिक में उठा सकते हो। ग्रेराल्ड कोइटजे मेरा फेवरेट गेंदबाज है और लास्ट मैच के वीडियो में भी मैंने आपको ये चीज़ बोली थी और अब तक बंदे ने कमाल की परफॉर्मेंस करी भी है। पहले गेंदबाजी करे, सेकंड गेंदबाजी करे, ग्रेराल्ड कोइटजे आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। उसके बाद में नीचे आओगे, उसामा मीर तो भाई अफगानिस्तान के सामने भी कुछ खास नहीं कर पाए, लगभग आठ ओवर के अंदर पचपन के आसपास इन्होंने रन दिए थे, है तो स्पिन गेंदबाज लेकिन उतना कुछ खास इंपैक्ट अब तक नहीं छोड़ पाए हैं। ट्राई करना चाहूँ कर सकते हो, मैं फिलहाल उतना सजेस्ट आपको नहीं करूंगा। लिजार्ड विलियम लास्ट मैच खेले थे, काफ़ी अच्छी गेंदबाजी करी थी भाई, अगर उठाना चाहो अपनी टीम में उठा सकते हो, क्योंकि देखो साउथ अफ्रीका के पास में ना गेंदबाजी में विकल्प आपको काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाएंगे। यहाँ से देखो सबसे पहले कगिसो रबाडा इनके पास में रहेंगे, उसके बाद में ग्रेराल्ड कोइटजे रहेंगे भाई, इनके पास में मार्को यानसेन है। सो डेथ ओवर के अंदर रबाडा तो कंफर्म है कि भैया गेंदबाजी करेंगे। अब रबाडा के साथ में कौन गेंदबाजी करेगा वो डिपेंड करता है फिर मैच की सिचुएशन के ऊपर, ठीक है। सो आप लोग यहाँ से अगर लिजार्ड विलियम्स को अपनी टीम में लेना चाहो तो ले सकते हो। अभी देखोगे मेरी टीम में दस प्लेयर तो आ चुके हैं। अब फाइनल प्लेयर के सिलेक्शन में आप लोग हरीश रऊफ के साथ में जा सकते हो, यूनिक आपको खेलना केशव महाराज के साथ में जा सकते हो, ऑलराउंडर सेक्शन से शदाब खान या फिर भैया आप लोग इफ्तिकार के साथ में जा सकते हो अगर आपको थोड़ा सा बैटिंग बैकअप चाहिए। ज़्यादा बैटिंग बैकअप चाहिए आपके पास में बाबर आजम बिल्कुल सेफ ऑप्शन है, आप लोग इनको टीम में ट्राई करो। डिफरेंशियल खेलना आप लोग यहाँ पे देखो इमामुल हक को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, नीचे उतना कुछ खास ऑप्शन है नहीं, यहाँ से सऊद शकील को ट्राई करो, या फिर अगर आपको ये लगता है कि भाई इस मैच में साउथ अफ्रीका के विकेट जल्दी गिर जाएंगे सो आप लोग फिर डेविड मिलर को अपनी टीम में डिफरेंशियल ट्राई कर सकते हो, ठीक है। अब ये डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप लोग किस हिसाब से फिर अपना टीम सिलेक्शन यहाँ पे कर पाओगे। फिलहाल मैं बॉलिंग सेक्शन के अंदर यहाँ से हरीश रऊफ को अपनी टीम में बैक करके चलूंगा। सो मेरी ग्यारह प्लेयर की जो टीम है दोस्तों वो क्रिएट हो चुकी है, जो कि एक बार मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। मेरी टीम में ग्यारह प्लेयर आ चुके हैं। फिर से बता दूँ आप लोग यहाँ से भैया रऊफ की जगह पे कगिसो सॉरी बाबर आजम को अगर अपनी टीम में बैक करना चाहो तो कर सकते हो, वो चॉइस आप अपनी खुद की रहेगी, ठीक है। ये मेरा ग्यारह प्लेयर का टीम सिलेक्शन है, लेकिन अभी के लिए आप लोग ना इस, इसको सिर्फ डेमो टीम समझ के चलना, क्योंकि फाइनल टीम में टॉस के बाद हो सकता है कि मैं एक दो चेंजेस करूँ भाई, और जो फाइनल टीम रहेगी जिसके साथ में ज्वाइन करेंगे वो फिर आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पे अपडेट की जाएगी। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात आएगी, जो बिल्कुल कॉमन पिक रहेगा वो तो देखो यहाँ पे भैया क्विंटन डिकॉक मोस्टली आपको सभी की टीम में, एसएल की टीम में कैप्टनसी पे देखने को मिल जाएगा। डिपेंड करता है आपकी वाइस कैप्टनसी। आप लोग यहाँ से क्लासेन को ट्राई कर सकते हो, लेकिन क्लासेन देखो मैं हमेशा एक ही चीज़ बोलूँगा कि थोड़ा सा रिस्की ऑप्शन भी हो सकता है, क्योंकि ये थोड़ा सा तेज़ गति से रन्स करने की कोशिश करेगा। उस केस में यार देखो रन्स भी आ सकते हैं भाई, विकेट भी जल्दी जा सकते हैं, ठीक है। तो मेरे अकॉर्डिंग थोड़ा सा रिस्की पिक भी हो सकता है। बाकी बल्लेबाज काफ़ी बढ़िया, अगर टिक गया ना एक बार विकेट पे फिर लंबी पारी भी आ सकती है।
आप लोगों के लिए यहाँ पे रिजवान बेस्ट ऑप्शन है, जहाँ से आप लोग मार्करम को ट्राई कर सकते हो, मार्को यानसेन को ट्राई करो। और अगर गेंदबाजी आई कोई भी टीम की पहले सो आप लोग इनमें से किसी भी गेंदबाज को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी कर सकते हो, फिर कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मतलब क्विंटन डीकॉक तो एक कॉमन पिक रहेंगे भाई कैप्टनसी की। अब वाइस कैप्टनसी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि फाइनली आप लोग अपनी टीम में किसको लेके चलोगे, क्योंकि सारी ऑप्शंस ना आपको सबसे बेस्ट ऑप्शंस मिल जाएंगे, ठीक है। तो मैं जिसको भी अपनी फाइनल टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पे रखूंगा या फिर इस टीम में मैं कोई भी चेंज करूंगा, टेलीग्राम पे टॉस के बाद आपको फाइनल टीम जरूर से मिल जाएगी। तो टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन में वीडियो में जाओगे सबसे ऊपर मिल जाएगा, सिंपली वहां से आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर से कर लेना। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई, पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर से ऑन कर लेना। किसी भी मैच की वीडियोस आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी है। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।